बॉलिवुट की पहली फीमेल सुपर स्टार श्री देवी के मौद के बाद अभी भी बेटी जानवी का मूड कुछ बदला बदला जान रहा है जिहां मा के आचल का साय चुट जाने के बाद बेटी जानवी इसी वीच आज यानी छे बार्च को अपना 24 वा जनन दिन मना रही है जिहां जानवी का पूरा 24 साल की हो गई वही बात करें जानवी के जनन दिन की तयारी की तो श्री देवी हर साल अपनी बेटियों का जनन दिन बड़े ही धूमधाम के साथ मना दी थी वह हमेशा एक महीने पहले ही तयारियां शुरू कर दे थी वो जानवी को बद सप्रा देना चाहती थी यही नहीं श्री देवी जब दुबाई में थी तो वो जानवी के लिए बहुत सारी शापिंग करने वाली थी इसलिए वो दुबाई में रुकी भी थी लेकिन उनका ये सपना पूरा ना हो सका और बेटी के 21 जननल दिन से पहले ही उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया श्री देवी के मौत के बाद बोनी कपूर और परिवार मौत के गम में गुम नाम सा हो गया उन्होंने कोई भी पार्टी अरेंज नहीं की ना ही कोई जश्न मनाया पर पिता बोनी कपूर ने अपनी बेटी को निराश्ट ना करते हुए घर में ही एक छो जानवी कपूर ने अपने करियर की शुरवात की थी और मा के निधन के बाद फंघड़क की शूटिंग को बीच में ही रोकना पड़ गया जानवी ने भी मूवी को कम्प्लीट करने से मना नहीं किया जी है इसके और इनका काम करने की इच्छा भी पूरी तरीके से खतम हो वही शुरी देवी के निधन के बाद अरजुन कपूर अपनी चचेरी बेहनों का पूरा खयाल रख रहे थे जिहां वहीं बता दे जानवी कपूर की वो बेहनी खुबसूरत और उनका साड़ी लुक आपको काफी जादा पसंद आता है जिनमें वो बिलकुल अपनी बाद श्री देवी जैसे लगती हैं आपको बता दे जानवी ने श्री देवी की तरह ही ब्यूटी सर्जरी भी कराई है जानवी की एजुकेशन की बात करें तुन्होंने मुंबई के इस थे दीरुभाई अंबान इंटरनेशनल स्कूल में अपनी पढ़ाई पूरी की है वहीं ए स्टार्कास्ट की बात करें तो मुवी में आर राजकुमार राव और वरुन्स शर्मा भी नजर आएंगे हमारे पूरी टीम की तरफ से जानवी कपूर को उनके 24 जनम दिन वेल दोस्तों जाते जाते हमारी पूरी टीम की तरफ से जानवी कपूर को उनके जनल दिन की धेर सारी शुप काम दा है